हेलो स्टूडेंट्स, प्रश्नावली 9.3 को आगे बढ़ाते हुए आज हम प्रश्न क्रमांक 13 सॉल्व करेंगे। तो आइए सबसे पहले प्रश्न पढ़ते हैं, देखते हैं कि इसमें हमें क्या दिया गया है। इसमें हमें ए बी सी डी के तौर पर एक समलंब चतुर्भुज हमें दिया गया है और जिसमें बताया गया है कि ए बी समांतर डी सी है। तो हम सभी जानते हैं कि समलंब चतुर्भुज में दो भुजाएं आपस में समांतर होती हैं, परंतु बाकी की दो भुजाएं आमने सामने की जो होती हैं वो असमांतर रहती हैं। तो क्वेश्चन में हमें पहले से ही बता दिया गया है कि ए बी है समांतर डी सी के। तो आइए सबसे पहले हम समलंब बना लेते हैं ताकि क्वेश्चन आगे पढ़ने पर हमें समझ में आता चले। तो हमने समलंब की आकृति तो यहाँ पे बना ली है, लेकिन अब हमें कौन-कौन सी समांतर रेखा है ये देखिए, ये वाली और एक ये सीधी लाइन, ये आपस में समांतर है, लेकिन ये दोनों असमांतर हैं क्योंकि ये आगे बढ़ाने पर एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर देंगी। तो हम इन्हें जो हमें समांतर भुजाएं बनानी है वो ए बी और डी सी हैं, तो हम इसको नाम दे देंगे ए और बी, और ये हो जाएगा हमारा सी और डी। तो आप देखेंगे कि ए बी समांतर हो चुकी है डी सी के, तो ए बी और डी सी, ए बी और डी सी आपस में कैसी हैं, समांतर हैं। आगे लिखा है कि ए सी के समांतर, तो अब हमें ए सी भी खींचना पड़ेगा क्योंकि ए सी तो अभी तक है नहीं, तो ए को सी से मिलाते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने मिला दिया, तो ये हो गया ए सी। तो ए सी भी हमने खींच लिया। अब इसमें लिखा है कि ए सी के समांतर एक रेखा ए बी को एक्स पर और बी सी को वाई पर प्रतिच्छेद करती है। तो ए बी को कहाँ करती है, यहाँ पे हमने एक इस तरीके से, पहले तो हम ए सी के समांतर एक रेखा खींचेंगे। तो ये देखिए हमने, जो कि ए बी को एक्स पे मिलेगी और बी सी को वाई पे, तो यहाँ पे बहुत ही सरल है समझना। तो ये देखिए हमने एक समांतर रेखा इस तरीके से खींच ली है जो कि ए सी के समांतर है। किसके समांतर है, ए सी के। इसको थोड़ा हम यहाँ पे सही बना लेते हैं, ये थोड़ा मैंने भर दिया, डबल लाइन हो गई थी। तो अब यहाँ पे लिखा है कि ए सी के समांतर हमने एक रेखा खींची है, लेकिन ए बी को कहाँ मिलेगी, एक्स पर। तो ये है ए बी, ए बी को ये मिल गई यहाँ पे एक्स पर, तो हमने नाम दे दिया, ये हो गया एक्स। और बी सी को कहाँ मिलेगी, वाई पर, तो बी सी कहाँ पे, ये है, तो बी सी को यहाँ पे मिल चुकी है, ये देखिए वाई पर। तो ये हमने इस तरीके से किया। तो सिद्ध करना है कि एरिया ऑफ ए डी एक्स, तो ए डी एक्स तो अभी बना नहीं है, ए डी एक्स तो हमें मिलाना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पे ये रखा स्केल और ये बना दिया ए डी एक्स, ठीक है। तो ए डी एक्स और दूसरा ए सी बाई, तो ए सी और बाई, तो अब सी को बाई से तो मिला मिला ही है, ए को बाई से मिलाना पड़ेगा, तो ए सी बाई हो जाएगा। ये देखिए हमने मिला ही दिया।
ये देखिए, तो ये हो गया ए डी एक्स और ये हो गया ए ए सी बाई। तो इन दोनों के क्षेत्रफल आपस में हमें बराबर करने हैं, जो कि यहाँ पे हाईलाइटेड हैं। ये ए डी एक्स, ये वाला ए डी एक्स और ये वाला ए सी बाई, ये वाला त्रिभुज है ना। तो इनके जो क्षेत्रफल हैं वो आपस में हमें बराबर करने हैं। तो इसके लिए सबसे पहले तो जो हमें दिया है वो हम लिख लेते हैं। इसके बाद जो हमें सिद्ध करना है वो भी हम लिख लेते हैं इस तरीके से। अब हम हेडिंग डालेंगे रचना, और यहाँ पे जो हमने रचना की है, हमने ए डी एक्स बनाया था, यानी कि हमने डी को एक्स से मिला दिया था, ये आप देख सकते हैं, तभी तो ए डी एक्स बनेगा, ये पहले से तो नहीं था, ये हमने बाद में मिलाया। तो डी को एक्स से मिलाया तो डी एक्स खींचा हमने, और अगर देखा जाए तो हमने ए को बाई से भी मिलाया था, है ना, यानी कि ये वाला पॉइंट जो है इसको एक्स से मिलाया था, ये वाला पॉइंट है इसे बाई से मिलाया था। तो ये हम लिख सकते हैं कि हमने डी एक्स और ए बाई खींचे हैं, तो डी एक्स और ए वाई जो दो चीज़ें। इसके साथ साथ हमने लिखा डी एक्स ए वाई और खींचा है यहाँ पे, जो कि हम बात कर रहे थे डी एक्स और ए वाई, ये हमने खींची थी अलग से ताकि त्रिभुज बन सके, ये जो हमें सिद्ध करना है उसका एरिया बन सक, बन सके, ए डी एक्स जो था ना ए डी एक्स, तो ये बन सके, तो इसलिए हमने डी एक्स खींच ली थी। और ए सी बाई में ए सी का ए सी बाई का एरिया बन सके, इसलिए हमने ए से बाई मिला दिया था ताकि ए सी बाई पूरा बन गया है त्रिभुज। इन दोनों के क्षेत्रफल आपस में बराबर होते हैं, ये हमें सिद्ध करना है। तो यहाँ पे देखिए ए सी एक आधार है और एक्स वाई ए सी के समांतर हमने एक रेखा खींची है एक्स वाई, तो इस पर एक त्रिभुज तो बन गया है ए सी बाई, और अगर ए सी को आधार मानते हुए एक त्रिभुज और बन जाएगा तो दोनों के क्षेत्रफल आपस में बराबर होंगे। तो यदि हम एक्स को सी से मिला दें इस तरीके से, यदि हम इसकी रचना कर दें तो एक त्रिभुज और बनेगा जो कि हो जाएगा ए सी एक्स। तो ए सी एक्स और ए सी बाई दोनों के क्षेत्रफल आपस में बराबर हम कर सकते हैं, इसलिए हम रचना हम चूँकि लिख रहे थे इसलिए हम इसमें एक पॉइंट और जोड़ सकते हैं कि एक्स को सी से मिलाया, यानी एक्स सी भी हम खींच ही लेते हैं, इसमें इस कैपिटल एक्स बनेगा तो एक्स सी खींची। तो ये हमने रचना पहले से ही कर ली है और इसका लॉजिक भी मैंने आपको बताया कि ये एक्स को सी से क्यों मिलाया है, क्योंकि ए सी और एक्स वाई आपस में कैसी हैं, समांतर हैं। ए सी और एक्स वाई आपस में कैसी हैं, समांतर हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो अगर हम क्वेश्चन को ध्यान में रखें तो ए सी और एक्स वाई जब आपस में समांतर हैं और एक ही आधार पर यदि हम एक त्रिभुज लेंगे ए सी बाई ये वाला त्रिभुज ए सी बाई, ये देखिए ये वाला त्रिभुज क्या है, ए सी बाई। तो इसी आधार पर हमें एक त्रिभुज और लेना पड़ेगा ताकि हम बता सकें कि दोनों के क्षेत्रफल आपस में बराबर हों। तो ये हो गया ना ए सी एक्स, तो हमने एक्स को किससे मिला दिया, सी से, तभी तो बनाना है ए सी एक्स। तो ए सी वाई और ए सी एक्स दोनों के क्षेत्रफल आपस में कैसे हो जाएंगे, बराबर। तो इसलिए हम ये देखिए हमने ए सी वाई को हाईलाइट भी कर दिया है ताकि आपको समझ में आए। अब ए सी एक्स बस आपको देखना है, ये देखिए ए सी एक्स ये है, ये लाइन दिख रही है ना आपको, ए सी एक्स, ए सी एक्स है ना। तो ये पूरा त्रिभुज और ये रेड वाला त्रिभुज, इनके एरिया आपस में कैसे होंगे, बराबर, क्योंकि ये एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के मध्य स्थित हैं दोनों। इसको भी हाईलाइट कर ही देते हैं। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा रेड वाला और हरा वाला त्रिभुज ये आपस में कैसे हो जाएंगे, इनके एरिया आपस में बराबर होंगे, क्योंकि ये एक ही समांतर रेखाओं ए सी और एक्स वाई, ये क्वेश्चन में दिया गया है कि ए सी एक्स वाई के समांतर है। तो ए सी एक्स और ए सी एक्स और ए सी वाई ये दोनों के क्षेत्रफल आपस में बराबर होंगे। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे लॉजिक। अब दूसरा यहाँ पे एक चीज़ और लगेगी कि अगर हम ए एक्स, ए एक्स चूंकि ए बी समांतर है डी सी के, तो ए एक्स भी समांतर किसके होगी, डी सी के, क्योंकि दोनों एक ही समांतर रेखा हमें दी गई है कि ए बी समांतर क्या है, डी सी। तो ए एक्स समांतर होगी डी सी, तो ए एक्स आधार माने तो एक त्रिभुज ये है ए एक्स, ए डी एक्स, और एक त्रिभुज ये है ए सी एक्स, है कि नहीं है, ए सी एक्स। तो यहाँ पे भी एक हमें क्या करना है, एक बार मानना है ए एक्स समांतर डी सी और एक बार मानना है ए सी समांतर एक्स वाई, तो ये हल हो जाएगा, बहुत ही सरल है। पहले क्या करना है, ए एक्स समांतर डी सी, और ए एक्स क्यों है डी सी के समांतर, क्योंकि क्वेश्चन में दिया है ए बी समांतर डी सी, तो ए बी के अंदर ही ए बी रेखा पर ही तो एक्स है ना, तो ए एक्स समांतर क्या हो जाएगा, डी सी। तो अब हम इसी से स्टार्ट करेंगे, तो हम लिखेंगे उपपत्ति इस तरीके से, और हम लिखेंगे कि चूंकि ए एक्स समांतर है डी सी के, ये देखिए ए एक्स समांतर है डी सी और त्रिभुज ए डी एक्स, तो अब यहाँ पे लिखेंगे तो त्रिभुज A D X, A D X तथा इसी ए एक्स पर एक और त्रिभुज बना है ए सी एक्स, बना है कि नहीं, तो हम लिखेंगे तथा त्रिभुज ए सी एक्स इसको थोड़ा और जूम आउट कर लेते हैं ताकि हमें क्लियर समझ में आए। ये है ए डी एक्स और दूसरा है ए सी एक्स। ये एक ही आधार ए एक्स पर बने हैं। देखिए ए एक्स पर ही बना है ये वाला और ए एक्स पर ही बना है ये वाला। ये देखिए मैं इसको थोड़ा सा, ये देखिए ये कौन सा है बताइए, ए डी एक्स, और ये कौन सा है बताइए, ए सी एक्स। इनके आधार क्या है, ए एक्स, और ए एक्स समांतर क्या है, डी सी। तो इनके एरिया आपस में कैसे होंगे, बराबर। वही हम यहाँ पे लिखने की कोशिश कर रहे हैं कि, कि ए डी एक्स तथा ए सी एक्स एक ही आधार, हम्म, आप देख सकते हैं चित्र में, एक ही आधार किस पे बने हैं, एक ही आधार जिसका नाम है ए एक्स, एक ही आधार ए एक्स तथा एक ही समांतर रेखाओं, एक ही समांतर रेखाओं ए एक्स और डी सी के मध्य स्थित है। तो जब इनके मध्य स्थित है तो इनके एरिया आपस में कैसे हो जाएंगे, बराबर। इसलिए एरिया ऑफ ए डी एक्स बराबर हो जाएगा एरिया ऑफ ए सी एक्स, और इसे हम समीकरण एक बना देंगे। अब दूसरा लॉजिक इन दोनों समांतर के मध्य लगेगा। पहला लग गया ए एक्स और डी सी के मध्य, अब लगा देना है ए सी और ए एक्स, ये भी तो समांतर है ना, तो ये रेड और ये हरा त्रिभुज आपस में बराबर हो जाएंगे। बस यही आपको करना है। तो वो हम लिखेंगे कि त्रिभुज, डायरेक्ट त्रिभुज से ही शुरुआत करेंगे, त्रिभुज, और यहाँ पे देख लेते हैं त्रिभुज कौन सा, ए सी बाई, और दूसरा ए सी एक्स, हरा वाला ए सी एक्स। तो लिख लेते हैं यहाँ पे त्रिभुज ए सी बाई तथा त्रिभुज ए सी एक्स एक ही आधार, एक ही ए सी बाई और ए सी एक्स दोनों एक ही, एक ही आधार, एक ही आधार कौन सा है, देखिए ए सी, ए सी पर ही ये रेड वाला बना है और ए सी पर ही ये हरा वाला बना है, ये देखिए। तो लिखेंगे दोनों एक ही आधार ए सी पर तथा एक ही समांतर रेखाओं, एक ही आ, समांतर रेखाओं और वो है ए सी व एक्स वाई। आप देख सकते हैं ए सी और एक्स वाई के मध्य स्थित है, इसलिए दोनों के एरिया, इसका इसका क्षेत्रफल बराबर होगा, इसलिए एरिया ऑफ ए सी है ए सी वाई बराबर होगा area of A C X. तो इसको हम समीकरण दो बना सकते हैं। समीकरण एक बार दो में देखेंगे कि ए सी एक्स ए सी एक्स दोनों में उभयनिष्ठ आ रहा है, इसलिए ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे। यही हमें सिद्ध करना था। तो लिखेंगे समीकरण एक व दो से area of A D X बराबर हो जाएगा area of A C Y, और यही हमें सिद्ध करना था। आप देख सकते हैं A D X A C Y के बराबर है, यहाँ पे देखिए A D X A C Y के बराबर है, तो यहाँ पे लिखेंगे सिद्ध हुआ। अब आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं, यहाँ से मैं स्क्रीनशॉट, आप वीडियो को पॉज करके भी नोट कर सकते हैं या ऐसे भी लिख सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए, यहाँ से पूरा का पूरा नोट कर लीजिएगा। Thank you.